नेक्स्ट क्वेश्चन है, a man save average monthly expenditure for the first four months of the year was 231.25। देखिए एक आदमी की जो एवरेज मंथली खर्चा है वो 231.25 है। कितने महीनों के लिए है? फर्स्ट फोर मंथ। तो फर्स्ट फोर मंथ, फोर मंथ के लिए एक्सपेंडिचर कितना है? एक महीने का 231 है, तो चार महीने का 231.25 गुना चार किसके इक्वल आ जाएगा? 925 रुपये, राइट। तो ये पहले चार महीने का आ गया। फिर for the next five months the average monthly expenditure was 22.75 more than more than what it was during the first four months. देखिए नेक्स्ट जो फाइव मंथ है, फाइव मंथ है उसका जो एक्सपेंडिचर है वो कितना है? जो ये पिछले महीने का था 231.25, इसमें 22.75 और अधिक है, ठीक है। तो इसको जोड़ के 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो हमारे पास आएगा 1270, ठीक है। अब एक साल में 12 महीने होते हैं, चार ये और पाँच ये, कितने हो गए? नौ, तीन बचे हुए हैं। If the person spends 605 in all during the remaining 3 months of the year, जो 3 रिमेनिंग मंथ है उसमें उसने कितने खर्च किए? 605, ठीक है ना। पहले चार महीने में 925, दूसरे में 1270 और जो तीसरे जो तीन महीने बचे हुए थे उसमें 605, ठीक है। टोटल expenditure खर्च कितना आया? टोटल expenditure कितना आया? जोड़ दीजिए इन तीनों को, तो आप जब इन तीनों को जोड़ोगे तो आपके पास आएगा 2800 रुपये, राइट। अब हमसे पूछा क्या गया है? Find what percentage of his annual income of 3500 rupees did he save in the year. जबकि उसकी इनकम देख, खर्चा तो है अट्ठाईस सौ रुपये का, पैंतीस सौ रुपये वो कमाता है साल में, तो उसने पूछा है कितना परसेंट वो सेविंग कर रहा है। तो सेविंग, सेविंग प्रतिशत में निकाल ली है, तो क्या आएगा? सेविंग कर कितनी रहा है? पैंतीस सौ माइनस अट्ठाईस सौ, ठीक है, डिवाइड में पैंतीस सौ, ठीक है ना, क्योंकि इसके साथ कंपेयर कर रहे हैं, इंटू हंड्रेड। तो ये ऊपर आ गया सात सौ, नीचे पैंतीस सौ गुना हंड्रेड, ठीक है, सौ पंजू पैंतीस और ये कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास आ गया ट्वेंटी परसेंट। तो ऑप्शन जो सी है वो सही आंसर।